Hey guys, welcome back to another videos and namaste from Uttarakhand. और आज मैं आपको कराने वाला हूँ Local road trip, ठीक है। तो यार यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में घंटी के बटन को भी दबा देना ताकि मैं जब कभी भी वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन सुनाई दे, ठीक है। और आज मैं डेंजर रोड ट्रिप पर आया हूँ Bhirkot से और डाबर विलेज तक, ठीक है। और ये जो लोकेशन है ये पौड़ी गढ़वाल ज़िले में आती है और बीरूखाल ब्लॉक में आता है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये है पूरी रोड, ठीक है। कितनी डेंजर रोड है। जब भी अब यहाँ पे बर्फ़ गिरेगी, बारिश होगी तो यार ऊपर दिखाना चाहूँगा मैं आपको, वो आप ऊपर देख रहे हैं ना, बिल्कुल वहाँ से पत्थर आगे गिरेंगे और ठीक भाई इधर नीचे ये यहाँ, ठीक है ना भाई, पहाड़ी लाइफ स्टाइल है, देख लो, हर कोई नहीं दिखाता ये चीज़ें। और फिर ऐसी हमारे पहाड़ में होते हैं, इन्हें कहते हैं रौले, ठीक है। इनमें आता है पानी और पानी का फिर हम लोग क्या करते हैं कि टंकियाँ बना के घरों में लेके जाते हैं पाइप के द्वारा। और हालांकि शाम का वक्त है, छः बज चुके हैं और हवा इतनी तेज़ चल रही है कि आपको शायद बैकग्राउंड नॉइज़ भी सुनाई दे रही होगी सर सर की, है ना। तो हालांकि मैंने तो माइक लगाया तो शायद ना भी सुनाई दे, लेकिन ये है उत्तराखंड के रौले, ठीक है। और ये सारे जब बारिश होती है तो यहाँ से पानी आता है और आज यहाँ पे काफ़ी ठंडी हवा चल रही है। और पहाड़ों के हाल ऐसे होते हैं उत्तराखंड में रोड आप देख सकते हैं, ये कच्ची रोड है मैं मान सकता हूँ, और इसमें भी गाड़ियाँ चलती है, ऐसी कोई बात नहीं है कि इस पर गाड़ियाँ नहीं चलती, इसमें भी गाड़ियाँ चलती हैं, आती रहती है और हम लोग भी आते हैं रिस्क में, है ना। और कुछ इस तरीके से रोड के साइड पे आपको चट्टाने भी मिलेंगी, है ना। एक जो उत्तराखंड में बोलते हैं ना कि पहाड़, हाँ तो पहाड़ी क्षेत्र में भाई पत्थर का मिलना तो यार ऑब्वियसली है ही, ठीक है। आगे देखते हैं, अभी मेरे को उधर जाना है, ठीक है। और बैकग्राउंड में मेरा आप देख सकते हैं बिल्कुल पीछे वो रौला है जो मैंने आपको दिखाया था। और चलते जाइए आगे, ये है पूरा आसपास बांज के पेड़ होते हैं। और नीचे का सीन आपको दिखाऊं तो नीचे का सीन कुछ ऐसा होता है, यदि फ्यूचर में अगर कुछ भी बस एक्सीडेंट, टैक्सी एक्सीडेंट होता है तो आप समझ सकते हैं कि पहाड़ वालों को यहाँ पे किस तरीके से अपनी लाइफ को बचाना पड़ता है। और वेरी डेंजर तरीके से यार हम लोग गाड़ियों में सफ़र करते हैं। आप लोगों को पता ही है, अगर उत्तराखंड में विजिट करोगे तो आपको डेफिनेटली पता चल जाएगा कि कितना कठिन होता है, ठीक है। और चलते जाइए आगे, ये है रोड में ऐसे पत्थर भी आए होते हैं कभी कभी, ठीक है, जिनसे गाड़ियाँ चलती हैं। और ये पत्थर ना जानबूझ के लगाए हुए हैं। शायद तुम तो सोच रहे होंगे कि ये पत्थर ऊपर से गिर के आए होंगे, है ना, लेकिन ये ऊपर से नहीं आए, ये जानबूझ के लगाए हैं ताकि एक रोड सिंपल हो जाए और गाड़ी उसमें आसानी से चल पाए, है ना। तो आगे देखते हैं, और इसके बारे में तो मैं आपको बता ही चुका हूँ। ये है पागल झाड़ कहते हैं, ठीक है, इसे उत्तराखंड में। एंटीसेप्टिक एंड एंटीवायरस इसमें पाया जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि इम्यूनिटी बढ़ाने के काम भी ये आता है। और जहाँ पे कटा हुआ होता है वहाँ पे हम दवा का काम भी इसे करते हैं। और चलते रहिए आगे। फिलहाल आप आसपास का व्यू, चारों तरफ पहाड़ है यार, उत्तराखंड की ब्यूटी, ठीक है, चारों तरफ पहाड़ और पहाड़ों के बीच में होती हैं ऐसी रोडें कहीं कहीं पर, और उनमें हम पहाड़ी लोगों को जीवन यापन करना पड़ता है भाई, ठीक है। और चलते जाइए आगे, देखते हैं भिरकोट टू डाबर, है ना, भिरकोट से डाबर के बीच में क्या क्या है रोड पे, वो मैं पूरा कुछ आपको दिखाऊंगा। और कोशिश करूंगा कि यार आपको पूरा उत्तराखंड एक्सप्लोर करके दिखाऊं कि आखिर यहाँ का जीवन यापन कैसा होता है ना। और हवा बिल्कुल ऐसी ठंडी चल रही है कि जिस हाथ से मैंने मोबाइल पकड़ा है वो बिल्कुल सुन्न हो गया है और वो हल्का हिल भी रहा है, है ना। ये कुछ रोड पे पानी भी आता है, मैंने बताया था अभी कि पानी आता है। और रोड में जब भी पानी आता है तो जब कभी भी गांव में पानी ख़राब हो जाता है तो यही पानी हमें ज़िंदगी देता है, इसलिए इसको सेव करना बहुत ज़रूरी है ना। Save water and save life. चलते जाइए आगे, क्या क्या आता है। हाँ गाइस चलते रहिए। और ऊपर कुछ इस तरीके से हमारे उत्तराखंड में पहाड़ पाए जाते हैं, पूरा आप देख सकते हैं व्यू, आसपास का व्यू। हर जगह से मैं आपको आसपास का व्यू दिखाऊंगा क्योंकि डेफिनेटली कहीं ना कहीं से तो ये चेंज होगा ही, और मुझे आप लोगों को दिखाना है कि हमारे उत्तराखंड की वादियाँ कैसी होती हैं। एंड गाइस रोड से थोड़ा सा ऊपर मैं आपको एक और चीज़ दिखाने आया हूँ, ठीक है। और मेरे साथ है मेरा एक दोस्त जो कि अभी मेरे पीछे है, और देखते हैं, ये हैं गढ़वाल में इसे कहते हैं पहिया का पेड़, ठीक है। और इस पे आते हैं बारह महीने फूल। तो अब मैं आपको इसके फूल दिखाता हूँ। और हाँ दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ बैक कैमरा ऑन करके कि इसका क्या यहाँ पे सीन है।
और दोस्तों वो है पहिया का पेड़, ठीक है। हमारे गढ़वाल में इसे पहिया का पेड़ कहा जाता है और इसके बारे में बताया जाता है कि इस पे बारह महीने फूल आते हैं, ठीक है। और इसके फूल नीचे झड़ रखे हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। कुछ इस प्रकार से इसके फूल होते हैं, आप देख सकते हैं, बड़े ही प्यारे फूल हैं ये, आप देख सकते हैं, बड़े ही प्यारे फूल हैं। और इसका मैं यूजेस बताऊं आपको तो ये पेड़ काम आता है जब कभी भी गांव में शादी होती है ना, तो फिर वेदी बनाई जाती है, आप लोगों को पता होगा वेदी के बारे में। तो वेदी में ये पहिया पवित्र माना जाता है, इसलिए इसका यूज़ किया जाता है वहाँ पे, है ना। और चलिए रोड ट्रिप अभी कंटिन्यू है, हम चलते हैं आगे। हाँ गाइस, तो शाम के शाम का टाइम है, रात भी होने वाली है और अंधेरा भी होने लगा है, इसलिए वीडियो क्लियर नहीं आ रही है, ठीक है। आप फिलहाल आसपास देख सकते हैं रोड। रोड के बारे में तो मैं यार काफ़ी बता चुका हूँ आपको, Pahadi Road कैसी होती है यहाँ पे। और फिर उन सड़क पे चल के हम पहाड़ी लोगों को चलना पड़ता है ना। ऊपर ये टंकी है बनाई हुई है, सेम लाइक जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि गांव में टंकियाँ होती है और उसके ज़रिए गांव में पानी पहुंचता है, ठीक है। और आगे मैं चल के दिखाऊं आपको तो जो मेरा रोड ट्रिप था भिरकोट टू डाबर के बीच का, वो कंप्लीट होने वाला है। और आगे है डाबर विलेज, कभी टाइम मिले तो मैं डाबर विलेज के ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। बस आप लोग यूं ही प्यार देते रहें और प्लीज़ यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। और वीडियो देखो यार, आपको वीडियो कैसी लगती है आप कमेंट के माध्यम से बताया करें मुझे, ताकि मैं वो चीज़ें इम्प्रूव करूं जो आप चाहते हो कि हाँ हमें वीडियो में वो चीज़ देखनी है, है ना। तो आप बता दिया करो कि वीडियो भाई वीडियो में ये कुछ देखना हमें, तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको वो चीज़ें दिखाऊँ, ठीक है। और ये है डाबर की टंकी, ये जो आप देख रहे हैं गांव में पानी जाता है इससे। और जो मैं अभी पाइपों की बात कर रहा था तो वो कुछ पाइप इस तरीके के होते हैं, आप देख सकते हैं। और ये पाइप से अभी पानी पूरे गांव में जाएगा। और अभी हालांकि ये पाइप रखे हुए हैं तो यहाँ से धीरे धीरे लोग काम करेंगे और पानी अपने घरों में पहुंचाएंगे, है ना। तो भाई ऐसी होती है हमारी पहाड़ों में लाइफ, है ना। और शाम का टाइम है, ठंड भी लग रही है मुझे। और अब यार मिलूँगा आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय उत्तराखंड।